हाय स्टूडेंट्स, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स के आगे का टॉपिक का ये वीडियो है विटामिन्स का। बुक में देखेंगे तो आप दिखाई देगा विटामिन्स। विटामिन्स एक रासायनिक पदार्थ है जो कि हमारे शरीर को बहुत कम मात्रा में उसकी आवश्यकता पड़ती है। यदि हम अपने भोजन में यदि किसी एक विटामिन का हमेशा उपयोग करते रहें तो वो किसी रोग का कारण बनता है, विटामिन रोग, विटामिन के कमी का कारण बनता है। मान लीजिए कि अगर विटामिन सी हम अपने भोजन में नहीं ले रहे हैं, प्रॉपर रूप से अपने भोजन में नहीं ले रहे हैं, तो हमें विटामिन सी की कमी होती है, जिसे स्कर्वी रोग कहते हैं। उसी तरह से बहुत कम मात्रा में, बहुत कम मात्रा में हमारी बॉडी को विटामिन की आवश्यकता पड़ती है। तो यहाँ पे नीचे आपके बुक में दिया है vitamin which are maintain below, fats, fat soluble vitamin. Vitamin यहाँ पे दो प्रकार का दिया गया है, एक फैट सोल्यूबल होता है, एक वाटर सोल्यूबल होता है। जो वसा में घुलनशील होता है वो कौन कौन सी विटामिन होती है उसके बारे में हम जानेंगे। फैट विटामिन जो वसा में घुलनशील होती है उसमें उसके एलिमेंट्स मुख्य रूप से कार्बन, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन होते हैं। वो विटामिन कौन कौन सी होती है? पहला विटामिन होती है ए। विटामिन ए नाइनटीन नाइनटीन थर्टीन में ये एल्मर एमसी कुलाम के द्वारा इसका इन्वेंट किया गया। ये विटामिन, इस विटामिन को हम रेटिनॉल भी कहते हैं, रेटिनॉल भी कहते हैं और रेटिनोटिक भी, रेटिनोटिक एसिड्स के नाम से भी जाना जाता है। इस विटामिन के कमी के कारण ये विटामिन हमारे बॉडी में लगभग दो ग्राम प्रतिदिन के हिसाब से, यानी दो ग्राम की आवश्यकता हमारे शरीर में प्रति रूप से प्रतिदिन पड़ती है। अगर इस विटामिन की कमी हो जाती है तो हमारे शरीर में नाइट ब्लाइंडनेस, और आप देखे होंगे एक नया इसमें दिया है केराटोमलेशिया। केराटोमलेशिया मतलब सदा के लिए अंधा। कभी आप देखे होंगे कि वो आदमी पहले अच्छा था और वो बिल्कुल एकदम उसे दिखाई नहीं देता है, तो उसे हम केराटोमलेशिया कहते हैं। दूसरा एक बीमारी हो जाती है पानी, आंख से पानी गिरना, यानी आंख के संबंधित ये विटामिन ए की कमी कारण के होता है। ये मिलता है आपका पपाया में, अंडे के योल्क में, मिल्क प्रोडक्ट में, मैंगो में, और आपका जो येलो वेजिटेबल होता है उसमें मुख्य रूप से मिलता है। नेक्स्ट आता है next vitamin D. Vitamin D से आप जानते हैं कि हमें विटामिन डी मुख्य रूप से उसका स्रोत होता है आ, सूर्य की रोशनी। यदि उसमें इसकी कमी के कारण, इसमें क्या क्या विटामिन डी में भी उसका एलिमेंट्स होता है, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। इसमें क्रिस्टलाइन नाम का सब्सटेंस, व्हाइट क्रिस्टलाइन का नाम का एक सब्सटेंस इसमें होता है, जिसमें कैल्शियम और फास्फोरस मुख्य रूप से पाया जाता है। ये हमारे जितने पैरा पैरा हार्मोन्स जितने पैरा हार्मोन्स के फ़ंक्शन होता है, उसको ये मेंटेन करता है। हार्मोन सेक्रेट हार्मोन सेक्रेट जैसे पैरा, पैराथायराइड ग्लैंड से हार्मोन सेक्रेशन करता है ये। ये इसके कमी के कारण इसके कमी के कौन से कौन से कारण हो सकते हैं, इसमें कौन से रोग हो सकते हैं, रिकेट्स नाम की एक बीमारी हो सकती है, ऑस्टियोपोरोसिस होती है, टेंटेन टेंटेनी टेटेनी होती है और डेंटल कैविटी, जो डेंटल कैविटी होती है इसी कमी के कारण हमारे दांत में होती है। ये मुख्य रूप से किसमें पाया जाता है? सनरे में पाया जाता है, मिल्क में पाया जाता है, बटर में पाया जाता है, फ़िश के लीवर ऑयल में पाया जाता है। इसका मुख्य स्रोत होता है। अब आता है विटामिन ई। विटामिन ई होता है, विटामिन ई हमारे बॉडी को ग्रोथ, जितने हमारे बॉडी पार्ट्स के जितने बॉडी पार्ट्स होते हैं उसको ग्रोथ में ये काम कर, ग्रोथ करता है। जनरली ये विटामिन ई का ए, ई का एक विटामिन ई इसके कमी के कारण विथ जनरेट जेनेटिक डिसऑर्डर, इसके कमी से जेनेटिक डिसऑर्डर होते हैं, लो वेट होता है आपका, और इसका मुख्य कारण होता है विटामिन ए का एनीमिया। एनीमिया और आपके रेड ब्लड जो आ, आ, लाल रक्त कणिकाओं के कमी हो जाती है इसमें। ये और इसमें जो होता है हमारे जो सेल होते हैं इस विटामिन सी विटामिन ई के कारण जो सेल डैमेज होने लगते हैं, जिसके कारण हमारे लेग और आर्म्स में वो फीलिंग महसूस होने लगती है, झंझनाहट टाइप का होने लगता है और हमारे बॉडी मोमेंट जो होता है लूज होने लगता है, जिसे कंट्रोल करने की क्षमता हमारे बॉडी में कम हो जाती है। जैसे कोई अचानक से ऐसा मुड़े तो वो वो मुड़ने की तुरंत करने की जो गति होती है वो बहुत कम होता है विटामिन ई के कारण। अब आते हैं विटामिन के। इसमें विटामिन वसा में घुलनशील होती है, जो फैट सोल्यूबल होती है A D K, A D E K. तो जो लास्ट वाला के है ये मुख्य रूप से जो विटामिन ए के कमी के कारण जो होता है ब्लड का क्लाटिंग न होना, जैसे कुछ कहीं कट जाता है तो वो ब्लड क्लाट नहीं कर पाता है, जिसमें बहुत मात्रा में कम होता है तो वो ब्लड तुरंत जम नहीं पाता है। इसका ये इसका के, केस भी अगर डिफिशियंसी नाम का जो इसका रोग होता है वो एनीमिया नाम का रोग होता है। इसमें हीमोग्लोबिन को जो रोग प्रतिरोधक क्षमता उसमें बढ़ती है विटामिन ए के कारण। ये मुख्य रूप से इसका स्रोत है टोमेटो है, पोटैटो है और स्पिंच, हरी हरी सब्जियां मुख्य रूप से इसका स्रोत है, सोयाबीन है, फिश है, कॉलीफ्लावर है। तो ये है विटामिन ए डी ई के जो वसा में घुलनशील है, फैट में घुलनशील है। इसका नेक्स्ट वीडियो हम अभी वाटर सोल्यूबल विटामिन बनाएंगे जो नेक्स्ट वीडियो में रहेगा।